Good morning friends. Friends आप सभी का स्वागत है अपने educational channel find job education में। देखिए डियर, आपको पता है कि LDC की वैकेंसी कई विभागों में आती है, जैसे आरपीएससी भी निकालता है, कर्मचारी चयन बोर्ड है rsmssb, वो भी अपनी वैकेंसी निकालता है LDC की, 2018 में आई थी और अभी फिर से आने वाली है। ठीक है, अभी हाई कोर्ट की वैकेंसी चल ही रही है, उसने एल एन वैकेंसी निकाली है, वो भी चल ही रही है। तो आज अपन देखेंगे कि भाई कौन सी LDC की वैकेंसी तो best है, कहाँ पे ज़्यादा प्रॉफिट ज़्यादा पावर मिलेगी आपको। ठीक है, कहाँ पे आपका रिटायरमेंट के समय ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। यानी जैसे अपन तैयारी करते हैं तब अपने को पता नहीं रहता कि भाई LDC में तीनों विभाग चार विभाग में कौन कौन सा अंतर है। जैसे एक विभाग विभाग अपना सचिवालय सेक्रेटरीट, ठीक है, एक ये अधीनस्थ विभाग के अंतर्गत आती है, हाई कोर्ट की वैकेंसी अभी आई हुई है। ठीक है, एक पंचायत विभाग वो भी निकालता है, एक विभाग विभाग है विद्युत विभाग, वो विद्युत निगम के तहत आती है। ठीक है, वो भी इसी के अनुसार है, अधीनस्थ विभाग है, इसी के अनुसार उसकी salary रहती है, बस promotion में इनमें थोड़ा difference है। तो अपन तैयारी करते हैं उस समय अपने को पता नहीं रहता भाई क्या इनमें difference है। अगर अपन थोड़ी सी अच्छी भी तैयारी कर ले तो अपने को अच्छा पद मिल जाता है। ठीक है ना, जैसे अपन अधीनस्थ विभाग की जगह सेक्रेटरीट सचिवालय में आ जाते हैं, तो अपन one by one step by step देखेंगे कि भाई क्या क्या इनमें difference है, कहाँ पे ज़्यादा फ़ायदा है, कहाँ पे अपनी salary ज़्यादा बनेगी और कहाँ पे अपने को ज़्यादा promotion में प्रॉफिट मिलेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो देखो, एक तो होते हैं सचिवालय में LDC, सेक्रेटरीट में होते हैं, और सेक्रेटरीट अपना जयपुर में है, सिर्फ इनकी पोस्टिंग जयपुर में होती है, अदर कहीं नहीं होती। तो एक होते हैं सचिवालय वाले, एक होते हैं अधीनस्थ विभाग। फिलहाल जो पिछली वैकेंसी आई थी 2018 की, तो उसमें तकरीबन 108 विभागों में पोस्टिंग दी थी, अलग अलग विभागों में, अधीनस्थ विभाग में, ठीक है ना, rsmssb ने। इसकी वैकेंसी दोनों की rsmssb लेता है। जिनकी अच्छे नंबर आते हैं, अच्छी कट ऑफ जिनकी जाती है, उनको सचिवालय मिल जाता है, सेक्रेटरीट मिल जाता है। सेक्रेटरीट में वैकेंसी कम होती है, और जिनके कम नंबर आते हैं उनको अधीनस्थ विभाग मिलता है। अधीनस्थ विभाग में शिक्षा विभाग आता है, ठीक है, जैसे स्कूलों में बाबू जो कार्य हैं, कार्य करते हैं वो इसी के अंतर्गत आते हैं। और इसमें अलग से जैसे आयकर विभाग आएगा, कर विभाग आ गया, तो ऐसे विभाग आ जाते हैं। हाई कोर्ट है, ये अपनी वैकेंसी अलग लेता है, ठीक है, इसमें भी प्रेफरेंस के अनुसार हाई कोर्ट में भी आपकी पोस्टिंग हो जाती है, या फिर आप सब सब ऑर्डिनेट हैं, जैसे कि जो सत्र न्यायालय हैं या कोर्ट कचहरियाँ हैं, वहाँ पे भी अपनी ड्यूटी लगवा सकते हैं, ठीक है, इसके अंतर्गत। अब बात करें अपन salary की, तो देखो salary में ज़्यादा कोई अंतर नहीं है। एल फाइव में आता है LDC, चौबीस सौ Grade pay उसकी, ठीक है। अब देखिए प्रो, प्रोबेशन पीरियड दो साल का चलता है, तो उसके तहत कितनी salary मिलती है।
तो तीनों को प्रोबेशन पीरियड में समान salary मिलेगी। फिक्स salary इनकी चौदह हज़ार छः सौ रुपये होती है। अब इसमें कटौतियाँ होती हैं जो सभी सरकारी विभागों में होती हैं, सरकारी नौकरियों में होती हैं। एन पी एस में दस परसेंट पैसा कटता है, ठीक है, चौदह सौ साठ रुपये जो आपकी फिक्स salary है बेसिक पे, उसका चौदह सौ साठ रुपये। आर जी एच एस यानी कि राजस्थान गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम, जो ये अभी योजना शुरू हुई है मेडिकल की, इसमें दो सौ बीस रुपये कटता है। दो सौ बीस रुपये में आपको तीन लाख रुपए का चिकित्सा सुविधा मिलती है। किसी भी अस्पताल में जाके आप इसका प्रॉफिट ले सकते हैं तीन लाख रुपए तक, ठीक है। अब ये कटौती होने के बाद इन हैंड आपको कितनी salary मिलती है, तो देखो कटौती होने के बाद तीनों को समान salary मिलती है बारह हज़ार नौ सौ बीस रुपये, सेक्रेटरीट वालों को भी, अधीनस्थ वालों को भी और हाई कोर्ट वालों को भी, ठीक है। अब जब आपका प्रोबेशन पूरा हो जाता है, दो साल कंप्लीट होने के बाद आपका फिक्सेशन हो जाएगा। अब बेसिक पे आपकी हो जाएगी बीस हज़ार आठ सौ रुपये, ये ध्यान देना है यहाँ पे, बीस हज़ार आठ सौ आपकी बेसिक पे हो जाएगी, बेसिक salary हो जाएगी स्टार्टिंग। हाईकोर्ट वालों को एक प्रॉफिट अलग से मिल जाता है कि इनको जैसे ही इनका दो साल पूरा होता है, इनको एक इंक्रीमेंट एक्स्ट्रा मिलता है, इंक्रीमेंट मिलता है इनको तीन परसेंट का। जैसे बीस हज़ार आठ सौ है तो इस पर एक इंक्रीमेंट इनका पहले ही लग जाता है तीन परसेंट का, तो इनकी बेसिक पे बढ़ जाती है, इनकी बेसिक पे बढ़ जाती है इक्कीस हज़ार चार सौ रुपये हो जाती है, ठीक है, इंक्रीमेंट लगने के बाद। अब फिलहाल डीए चल रहा है इकतीस परसेंट, एच आर ए नौ परसेंट मिलता है और अठारह परसेंट मिलता है बेसिक पे पे। अब देखिए नौ परसेंट कहाँ मिलेगा और अठारह परसेंट कहाँ मिलेगा, तो जो जेड कैटेगरी की सिटी है वहाँ तो आपको नौ परसेंट एच आर ए मिलेगा, एच आर ए यानी कि हाउस रेंट अलाउंस। और जो वाई कैटेगरी की सिटी है जैसे जयपुर है, जोधपुर है, बीकानेर है, अजमेर है, कोटा, यहाँ पे आपको अठारह परसेंट हाउस रेंट अलाउंस मिलेगा। अब ये सिटी एरिया में मिलेगा। एक चीज़ ध्यान देना कि जैसे जयपुर है तो जयपुर में ग्रामीण एरिया भी आता है और जयपुर में शहरी एरिया भी आता है। तो जो ग्रामीण एरिया है वहाँ पे आपको नौ परसेंट एच आर ए मिलेगा, शहरी एरिया वहाँ पे आपको अठारह परसेंट एच आर ए मिलेगा, ये ध्यान रखना, ठीक है, सिटी अलाउंस सिटी एरिया में। अब आपकी ग्रोस salary हो जाती है तो जो सेक्रेटरीट में काम करते हैं और अधीनस्थ में काम करते हैं, अधीनस्थ विभाग में, ठीक है, उनकी तो ग्रोस पे हो जाएगी उनतीस हज़ार एक सौ बीस रुपये जब इनको नौ परसेंट एच आर ए मिले तब, और जब इनको अठारह परसेंट एच आर ए मिले तब इनकी तीस हज़ार नौ सौ बानवे रुपये ग्रोस salary हो जाएगी। यही अधीनस्थ विभाग की हो जाएगी, ठीक है। हाई कोर्ट में जिनकी ड्यूटी लगती है, हाई कोर्ट में वाले जो हाई कोर्ट से भर्ती होकर जाते हैं हाई कोर्ट की वैकेंसी से, उनकी ग्रोस salary हो जाएगी उनतीस हज़ार नौ सौ साठ रुपये, थोड़ा बहुत हज़ार रुपये का अंतर आ जाता है। और अठारह परसेंट एच आर ए मिलने पर इनकी salary हो जाएगी ग्रोस salary इकतीस हज़ार आठ सौ छियासी रुपये।
अब देखिए डियर, जो आपकी ग्रोथ salary बनती है उसमें भी कुछ कटौतियाँ होंगी। अब वो कटौती क्या क्या होंगी, तो वही भाई एनपीएस में तो आपका दस परसेंट पैसा कट जाएगा, ठीक है। अब किसका कटेगा, बेसिक पे जो आपकी बीस हज़ार आठ सौ और डीए जो आपको महंगाई भत्ता मिल रहा है उसका दस परसेंट। ऐसा ही स्टेट इंश्योरेंस, इसमें आप अपनी इच्छा के अनुसार ज़्यादा भी कटवा सकते हैं, मिनिमम पाँच सौ रुपये कटवाना रहता ही है। आर जी एच एस यानी जो गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम है उसमें दो सौ बीस रुपये कट जाएंगे। टोटल कटौती आपकी तीन हज़ार चार सौ अड़तालीस रुपये हो जाएंगी, ठीक है। तो कटौती होने के बाद आपको नेट salary मिलेगी पच्चीस हज़ार छः सौ बहत्तर रुपये फिक्स मिलेगी जब आप नौ परसेंट एच आर ए आपको जब मिलता है, ठीक है। और जब आप सिटी में काम करते हैं अठारह परसेंट एच आर ए लेते हैं तब आपको salary मिलेगी सत्ताईस हज़ार पाँच सौ चौवालीस रुपये। वही सबऑर्डिनेट LDC में मिलेगी salary, ठीक है। हाई कोर्ट LDC है तो इसमें एक इंक्रीमेंट एक्स्ट्रा मिल जाता है स्टार्ट में, तो इनकी salary थोड़ी सी एक्स्ट्रा हो जाती है, तो इनकी नेट salary हो जाएगी छब्बीस हज़ार चार सौ सैंतीस रुपये जब इनको नौ परसेंट एच आर ए मिलता है तब, और जब अठारह परसेंट एच आर ए मिलता है तब अट्ठाईस हज़ार छः सौ नहीं अट्ठाईस हज़ार तीन सौ तिरसठ रुपये। अब देखिए बात करें भाई छुट्टी लीव, तो लीव किस प्रकार से मिलेगी आपको, तो देखो जो सेक्रेटरीट विभाग है, सचिवालय है, और जो सबऑर्डिनेट है अन्य विभाग है स्कूल को छोड़ के, ठीक है, उनकी तो सैटरडे और संडे की छुट्टी रहती है। स्कूलों में शनिवार की छुट्टी नहीं रहती है, ये ध्यान रखना, ठीक है। स्कूल में जो बाबू कार्य रहता है उनको शनिवार की छुट्टी नहीं मिलती है। बाकी जो गवर्नमेंट हॉलीडे वो मिलेंगे। एजुकेशन लीव, अगर आप आगे पढ़ाई करना चाहते हैं तो उसके लिए एजुकेशन लीव मिलेगी। यदि आप प्रोबेशन पीरियड में हैं दो साल तक आपको सिर्फ तीस दिन तक की लीव मिल सकती है विदाउट पे लीव। इससे ज़्यादा लेंगे तो आपका प्रोबेशन पीरियड उतना ही आगे बढ़ जाएगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। दो साल के बाद आपको एक बार में छः महीने का एजुकेशन लीव मिलता है, इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं, ठीक है, लेकिन एक बार में छः महीने का ही मिलता है, उसको फिर से आगे बढ़वाना पड़ता है। पितृत्व अवकाश, यदि आपके बच्चा होता है तो आपको पंद्रह दिन का पितृत्व अवकाश मिलता है, और यदि कोई लड़की है तो उसको छः महीने का मातृत्व अवकाश मिलता है। पंद्रह आपको आकस्मिक अवकाश मिलेंगे, सी एल मिलेंगी, तीस आपको पी एल मिलेंगी, बीस मेडिकल, इसका आधा यानी दस हो जाएगा, दस छुट्टी मेडिकल के लिए, दो मिलेंगे आपको आर एच एच का अवकाश, ठीक है। यही छुट्टी इसमें है, इसमें भी ध्यान रखना, बस हाई कोर्ट में इतना अंतर है कि भाई इनको सेकंड एंड फोर्थ सैटरडे है इसकी छुट्टी मिलती है, और यदि कभी काम हो तो इसके लिए भी इनको बुला सकते हैं, बाकी वही इनकी छुट्टी रहती है सभी की। अब देखो ये हो गई छुट्टियाँ तीनों की। अब तीनों में काम तो भाई काम तो तीनों में अलग-अलग होता ही है, ठीक है। काम का लेवल आपको तीनों में अलग-अलग देखने को मिलेगा। जैसे सचिवालय में तो सचिवालय में आपको काम थोड़ा स्टैंडर्ड लेवल का मिलेगा, जैसे कि भाई कोई सेक्रेटरी है, ठीक है, सचिव है, तो उनके साथ उनका काम करना, कोई भी नोट शीट है वो पुटअप करना, है ना। सेक्रेटरी सचिवालय में आप काम रहेंगे भाई, ऑफिस का वर्क तो रहेगा ही, salary बनाना, ठीक है, जैसे आपसे जो भी पियोन है या जो भी आपके विभाग के हैं सचिवालय में, उनकी सभी की salary पुटअप करना, बनाना, ये यूडीसी काम करता है salary बनाने का।
मीटिंग नोटिस, जैसे कभी भी कोई मीटिंग होने वाली है कल परसों, तो उसका नोटिस जारी करवाना, ठीक है, टाइप करवा के देना या टाइप करना। कोई भी ऑर्डर है वो निकालना, बिल बनाना, एस्टाब्लिशमेंट का काम यानी जो भी संस्थापन का काम है वो करना, अकाउंटेंट का काम करना, रिकॉर्ड, कोई फाइल का रिकॉर्ड रखना, फाइलिंग करना, ठीक है, कोई भी कार्य उसका डाटा रखना, ये सचिवालय में काम रहते हैं। यही काम रहते हैं आपके सबऑर्डिनेट विभाग, अधीनस्थ विभाग में यही काम रहते हैं। इसमें एक दो काम और जुड़ जाते हैं, जैसे विधानसभा का कोई क्वेश्चन आ रहा है तो उसको पुटअप करना, ठीक है। हाई कोर्ट की बात करें तो हाई कोर्ट में थोड़ा सा अलग काम रहता है, ये काम तो रहते हैं सारे। इसके अलावा इसके अलावा जैसे आपकी ड्यूटी कहीं कोर्ट में कचहरी में लगती है तो कोई भी गवाह है, ठीक है, उसकी नकल, ठीक है, उसकी गवाही को मतलब टाइप करके रखना, लेके रखना, फाइलिंग करना, ये गवाहों से रिलेटेड ज़्यादा काम होते हैं, केस से ज़्यादा रिलेटेड काम होते हैं हाई कोर्ट में। प्रोफाइल तो तीनों भाई प्रोफाइल पता ही है, पावर भी पता होगी कि भाई जो सचिवालय में है तो सचिवालय में उनकी पावर अच्छी होती है। मंत्रियों के साथ, सेक्रेटरियों के साथ बैठते हैं तो जानकारी हो जाती है, नेताओं के साथ जानकारी हो जाती है, कोई भी काम अटकता है तो अपना काम आसानी से करवा सकते हैं। और हाई कोर्ट में तो हाई कोर्ट वालों की भी अच्छी जानकारी होती है, इसी इन यदि पावर के अनुसार बात करें तो ये सर्विस भी अच्छी है, ठीक है। कार्य इसमें हाई कोर्ट में थोड़ा काम ज़्यादा रहता है, काम का लेवल देखें तो सबसे ज़्यादा काम हाई कोर्ट में रहता है, सबसे ज़्यादा तो नहीं कहेंगे लेकिन लेवल के अनुसार बताऊँ तो काम हाई कोर्ट में ज़्यादा रहता है, हाई कोर्ट में उससे कम रहता है आपके सेक्रेटरीट में, और फिर रहता है अधीनस्थ विभाग के अंदर। ये काम का अपना लेवल है, ठीक है। पावर की बात हो ही गई भाई, सेक्रेटरीट है, सचिवालय है, उनकी पावर जानकारी ज़्यादा होती है, हाई कोर्ट वालों की भी जानकारी ज़्यादा होती है। अधीनस्थ विभाग में लगते हैं, जैसे शिक्षा विभाग में लगे तो इनमें कोई ऐसी खास जानकारी नहीं बन पाती कि भाई कोई भी अटका हुआ काम करवा सकें, ठीक है। अधीनस्थ में भी कई ऐसे डिपार्टमेंट है जैसे कि आयकर विभाग हुआ, या फिर मान लो आपको एसडीएम ऑफिस मिल गया, ठीक है, वहाँ पे तो आपकी फिर भी अच्छी पावर बन जाती है। अब देखिए इंक्रीमेंट की बात करें तो भाई इंक्रीमेंट भी तीनों में सेम होता है। सभी जो भी गवर्नमेंट सर्विस है सभी में इंक्रीमेंट एक ही अनुसार लगता है, जो आपकी सैलरी में वृद्धि होती है वो एक ही प्रकार से होती है, ठीक है। तो देखो इंक्रीमेंट के यहाँ पे दो टाइप है। एक इंक्रीमेंट लगता है महंगाई भत्ते यानी डीए पे, जो आपका महंगाई भत्ता है फिलहाल इकतीस परसेंट है, तो एक तो जनवरी में और एक जुलाई में सरकार दो बार साल में महंगाई भत्ता बढ़ाती है, अभी फ़िलहाल इकतीस परसेंट चल रहा है। एक इंक्रीमेंट लगता है आपकी बेसिक पे पे, जैसे आपकी बेसिक पे स्टार्ट में बीस हज़ार आठ सौ रुपये, ठीक है, तो इस पे लगेगा इंक्रीमेंट हर साल लगता है तीन परसेंट का, और कब लगता है ये? ये लगता है भाई एक जुलाई को इंक्रीमेंट लगता है, एक जुलाई को तीन परसेंट का हर साल लगता है एक जुलाई को। अब देखो यहाँ तक तो जो कॉमन कॉमन चीज़ थी वो अपनी कंप्लीट हो चुकी, जो भी डिफरेंस था कॉमन कॉमन। अब इसका जो भी इम्पोर्टेंट पार्ट है, यानी तीनों में अगर बेस्ट सर्विस देखी जाए तो वो अपन देखेंगे promotion के हिसाब से। सबसे ज़्यादा इसका महत्वपूर्ण पहलू है promotion, कहाँ पे promotion जल्दी होता है, कहाँ पे promotion लेट होता है। इस वीडियो को आप यहाँ से स्किप बगैर किए देखना पूरा, यहाँ से आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि भाई कौन सी सर्विस आपके लिए ज़्यादा बेस्ट रहेगी।
तो अपन देखो एक एक करके तीनों का promotion देख लेते हैं। सबसे पहले अपन सेक्रेटरीट में देख लेते हैं भाई सेक्रेटरीट में promotion किस प्रकार से होता है। तो जब भी LDC की वैकेंसी निकलती है, जो भी ये R S M S S B निकालती है कर्मचारी चयन बोर्ड, तो उसमें जिसकी भी हाई रैंक है, जिसके भी अच्छे नंबर आते हैं, उनको सेक्रेटरीट मिलता है। सेक्रेटरीट में वो सबसे पहले LDC के पद पे जाते हैं। यहाँ पे ग्रेड पे उनकी होती है चौबीस सौ। अब दो साल का प्रोबेशन पूरा होने के बाद जैसे वो एक डेढ़ साल और कर लेते हैं, यानी टोटली तीन साढ़े तीन साल करते हैं जॉब। तीन साढ़े तीन साल का एक्सपीरियंस लेने के बाद उनका promotion हो जाता है यूडीसी में, सीनियर असिस्टेंट। ये होता है LDC जूनियर असिस्टेंट कनिष्ठ सहायक। इसके बाद promotion होगा यूडीसी में वरिष्ठ सहायक में। इस ग्रेड पे होती है अट्ठाईस सौ। यहाँ से तकरीबन आप चार से पाँच साल काम कर लेते हैं, चार से पाँच साल का आपको एक्सपीरियंस हो जाता है, तो आपका promotion हो जाएगा A S O assistant section officer, यानी सहायक अनुभाग अधिकारी। अब देखिए अट्ठाईस सौ से यहाँ पे आपका सीधा promotion बयालीस सौ ग्रेड पे हो जाता है, सीधा promotion. और बयालीस सौ ग्रेड पता है आपको सेकंड ग्रेड टीचर की होती है, ठीक है। अब यहाँ से आप चार से पाँच साल एक्सपीरियंस ले लेते हैं, काम कर लेते हैं एस ए एस ओ के पद पे, तो आपका promotion हो जाएगा एस ओ सेक्शन ऑफिसर। इसकी ग्रेड पे होती है अड़तालीस सौ, ठीक है, सेक्शन ऑफिसर की, यानी कि अनुभाग अधिकारी होता है, उसकी ग्रेड पे होती है अड़तालीस सौ। अब इसके बाद यहाँ से आप छः से सात साल तकरीबन, छः साल मिनिमम मान लो आप, छः साल काम करने के बाद आपका promotion हो जाएगा A S O assistant section officer में, ए एस ओ में हो जाएगा। इसी ग्रेड पे होती है छियासठ सौ। अब देखिए डियर, आप ही तुलना कर सकते हैं कि भाई कितनी शानदार सर्विस है। इतने तो शायद promotion टीचर को भी नहीं मिल पाते हैं। थर्ड ग्रेड टीचर बनेगा छत्तीस सौ ग्रेड पे पे, तो उसको भी लाइफ में सिर्फ तीन ही promotion मिल पाते हैं जब तक वो रिटायर होगा तब तक। जो जल्दी लग जाता है उसको चौथा promotion मिल जाता है, लेकिन लगभग उसको तीन ही promotion मिल पाते हैं, यानी फर्स्ट ग्रेड टीचर पे ही पहुंच पाएगा वो अड़तालीस सौ ग्रेड पे पे ही, ठीक है। तो ये देख लो अब इसका कितना शानदार promotion है जो सचिवालय में LDC बनते हैं उनका। A S O assistant section officer, इसकी ग्रेड पे छियासठ सौ होती है। इसे अपन सहायक शासन सचिव कहते हैं, सहायक शासन सचिव। यहाँ से यह पाँच से छः साल अगर काम करता है एक्सपीरियंस लेके, तो उसका promotion हो जाता है डिप्टी सेक्रेटरी में। अब देखो promotion भी इनका स्लैब को छोड़ छोड़ के होता है भाई, रेगुलर नहीं हो रहा। जैसे कि अड़तालीस सौ चौवन सौ ना होकर सीधा छियासठ सौ पे इनका promotion हो गया, ठीक है। अब छियासठ सौ से इनका promotion हो जाएगा छिहत्तर सौ की ग्रेड पे पे डिप्टी सेक्रेटरी, यानी कि शासन उप सचिव के अंदर इनका promotion हो जाता है। अब अगर इनका समय का पीरियड और बचता है, जैसे जो जल्दी सर्विस में लग जाते हैं, तब उनका promotion हो जाएगा एस डी एस, यानी कि सीनियर डिप्टी सेक्रेटरी, वरिष्ठ शासन उप सचिव में। इसकी ग्रेड पे होती है सतासी सौ, सतासी सौ ग्रेड पे, यानी बहुत ज़्यादा salary मिलती है इसमें, ठीक है।
तो ये तो हो गया भाई जो सेक्रेटरीट में लगते हैं, सचिवालय में लगते हैं, उनका promotion. अब अपन देखते हैं, अब अपन देखते हैं जो सब ऑर्डिनेट में लगते हैं, जैसे स्कूलों में लगते हैं, ठीक है, W R D office, P W D, P H D, कर, आयकर विभाग, इनमें लगते हैं, ठीक है। उनका promotion कैसे होता है? तो अब तो फिर भी भाई पोस्ट और क्रिएट हो गई यूडीसी की, तो थोड़ा जल्दी promotion हो जाता है। पहले तो LDC से यूडीसी बनने बनने में ही तकरीबन पंद्रह पंद्रह साल लग जाते थे, चौदह पंद्रह साल में उनका LDC से यूडीसी में promotion होता था। अब थोड़ा जल्दी promotion होने लग गया, तो LDC से यूडीसी में इनका भी पाँच साल में promotion हो जाता है। दो साल तो इनका लगा लो भाई promotion प्रोबेशन पीरियड का, उससे के बाद तीन से चार साल लगा लो इनका रेगुलर सर्विस का। इतने समय अगर ये अपनी इस पोस्ट पे काम करते हैं, एक्सपीरियंस लेते हैं, तो इनका आगे promotion यूडीसी में हो जाता है। यूडीसी ग्रेड पे होती है अट्ठाईस सौ। ये दोनों सेम है, सचिवालय में भी यहाँ पे भी, ठीक है। इसके बाद इनका promotion होता है, देखो A A O assistant administrative officer, सहायक प्रशासनिक अधिकारी में, इस ग्रेड पे छत्तीस होती है। अब देखो जो सबऑर्डिनेट में जॉब करता है तो उसको छत्तीस सौ ग्रेड पे मिलेगा अट्ठाईस सौ के बाद, लेकिन जो सचिवालय में जॉब करते हैं उनको सीधा अट्ठाईस सौ के बाद बयालीस सौ ग्रेड पे मिल जाती है। इसके बाद इनका promotion हो जाता है छः से सात साल में ए डी ओ यानी अतिरिक्त प्रशासनिक अधिकारी में। ये एक राजपत्रित जो गजेटेड ऑफिसर होते हैं उसका पद है बयालीस सौ ग्रेड पे, सेकंड ग्रेड टीचर के बराबर। पाँच से छः साल में इनका promotion यहाँ पे हो जाता है। इसके बाद अपन बात करें, यहाँ से पाँच से छः साल काम करता है तो इसका promotion हो जाएगा इनका प्रशासनिक अधिकारी में अड़तालीस सौ ग्रेड पे पे, ठीक है। और यदि कोई जल्दी सर्विस लग जाते हैं बाईस तेईस साल में तो वो एक ज़्यादातर तो अड़तालीस सौ ग्रेड पे भी रिटायर हो जाते हैं, इससे आगे promotion नहीं ले पाते। लेकिन अभी फ़िलहाल जो जल्दी सर्विस में लग रहे हैं उनको एक संस्थापन अधिकारी चौवन सौ ग्रेड पे होती है इसकी, तो ये पद भी मिल जाता है, ठीक है। ये होता है आपका सबऑर्डिनेट डिपार्टमेंट जो LDC होते हैं उनका promotion. तो सबसे ज़्यादा promotion होंगे सेक्रेटरीट में। अब अपन देख लेते हैं हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट में थोड़ा अलग है इसका, हाई कोर्ट में भी promotion होने में थोड़ा समय लगता है, promotion जल्दी नहीं होता। LDC की पोस्ट यानी जो कनिष्ठ सहायक है उस पर आप सात से आठ साल काम करते हैं तब आपका promotion होगा यूडीसी में। देखो सात साल आठ साल तो मिनिमम इसमें करना ही होगा हाई कोर्ट में। ये promotion अपन सब ऑर्डिनेट जो कोर्ट होते हैं, अधीनस्थ न्यायालय होते हैं, उनका देख लेते हैं। फिर जो हाई कोर्ट में promotion होते हैं उनका देख लेंगे। लगभग तीनों का सेम ही work होता है, बस नाम तीनों में अलग अलग है, ठीक है ना। यहाँ पे यूडीसी को रीडर थर्ड भी कह देते हैं, ठीक है। यहाँ पे एओ कह देते हैं, इनको कहते हैं रीडर सेकंड। तो ये नाम अलग अलग है, बाकी इनका जो स्लैब है, salary का लेवल है, वो लगभग सेम ही है, ठीक है।
तो अब यूडीसी पे आप काम करते हैं सात से आठ साल, जिसे रीडर थर्ड भी कहते हैं, तो आपका रीडर सेकंड promotion हो जाएगा। इस ग्रेड पे होती है छत्तीस सौ। इसके बाद यहाँ पे आप छः से सात साल एक्सपीरियंस ले लेते हैं, तब आपका promotion हो जाएगा रीडर फर्स्ट में बयालीस सौ ग्रेड पे में, ठीक है। और यहाँ से पाँच से छः साल जॉब करने के बाद आपका promotion हो जाएगा प्रोटोकॉल ऑफिसर के अंदर। ये तो हो गया सबऑर्डिनेट डिपार्टमेंट promotion. बात करें हाई कोर्ट में कैसे promotion होता है, जो आपकी यदि हाई कोर्ट में जॉब लग जाती है तो यहाँ पे promotion थोड़ा और जल्दी हो जाता है हाई कोर्ट में, है ना, सबऑर्डिनेट के बजाय। LDC, LDC को यहाँ पे जुडिशियल असिस्टेंट कहते हैं, ठीक है। इस पर अगर आप सात साल भी काम कर लेते हैं, सात साल का एक्सपीरियंस लेते हैं, तो आपका promotion सीनियर असिस्टेंट में हो जाएगा, ठीक है। इसी ग्रेड पे होगी अट्ठाईस सौ। अब देखिए डियर, यहाँ पे आप सीनियर असिस्टेंट पे छः से सात साल जब आप एक्सपीरियंस ले लेते हैं, काम कर लेते हैं, आपका promotion हो जाएगा एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर जुडिशियल में। इस ग्रेड पे होती है छत्तीस सौ, ठीक है। इसके छः से सात साल बाद मिनिमम इतना समय लगता है, आपका promotion हो जाएगा असिस्टेंट रजिस्ट्रार में, ठीक। इसके बाद आप promotion ले लेंगे डिप्टी रजिस्ट्रार में। इस ग्रेड पे होती है बयालीस सौ, इसकी होती है अड़तालीस सौ ग्रेड पे। अगर यदि आपका समय और बचता है रिटायरमेंट में, तब आपका promotion हो जाएगा सीनियर डिप्टी रजिस्ट्रार के अंदर। तो डियर मैंने इसमें promotion बता दिया भाई, salary बता दी किस प्रकार से आपको salary मिलेगी, ठीक है। ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंट फैक्टर था promotion का। सबसे शानदार और सबसे अच्छा promotion मिलता है सचिवालय का, इसीलिए अभी आप बगैर समय गवाए अच्छी तैयारी करो। अभी LDC की वैकेंसी आने वाली है, ठीक है। उसमें सेक्रेटरीट के पद भी जनरेट होंगे, सेक्रेटरीट में भी मतलब खाली सीटें पड़ी हैं काफ़ी सारी, तो वहाँ पे भी वैकेंसी निकालेंगे। दोनों की कॉमन वैकेंसी निकलती है, जिनके भी अच्छी रैंक आती है, अच्छे नंबर आते हैं, उनको सेक्रेटरीट मिलता है, उससे नीचे वाले को ये मिलता है सबऑर्डिनेट विभाग, ठीक है। सबऑर्डिनेट विभाग में भी रैंक के अनुसार मिलता है, अच्छे नंबर वालों को आयकर विभाग हो गया, ठीक है, आगे टैक्स विभाग हो गया, एसडीएम ऑफिस हो गया, ये मिल जाता है। जिसके कम नंबर आते हैं उनको शिक्षा विभाग हुआ, ठीक है, ऐसे मिल जाता है। यदि फ्रेंड आपको इससे रिलेटेड कोई और जानी-, जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you friend.